बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल के महा उपाय। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़रूर शेयर करें। अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं तो सीधा आ जाइए astro tak डॉट कॉम पर। दोस्तों, हम स्पेशल दीपावली 2021 सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। ये उसका पहला एपिसोड है, दीपावली, साल का सबसे बड़ा पर्व दीपावली। और आज का हमारा जो विषय है वो है ये लक्ष्मी पोटली करेगी चमत्कार। दीपावली 2021, ये लक्ष्मी पोटली करेगी चमत्कार, गरीब भी बन जाएंगे रातों रात धनवान। आप बोलेंगे पंडित जी अजीब अजीब बातें करते हैं। नहीं साहब, मैं सिर्फ शास्त्र का उल्लेख करता हूँ, मेरा काम और कुछ नहीं है। मैं सिर्फ शास्त्र को इंटरप्रिटेट करने का काम करता हूँ। और इस दुनिया में हर व्यक्ति एक ही दौड़ में, लक्ष्मी की दौड़ में, धन की दौड़ में। देखिए, एक बात को सुनिएगा और समझिएगा। एक ज़माने में जब पैसा नहीं था, तब मुद्रा नहीं चलती थी, तब क्या चलता था? ये काम करिए, इसके बदले में गेहूं ले जाइए, चावल ले जाइए, सब्जी ले जाइए, है ना, यही था, दूध ले जाइए। जब मुद्रा का चलन हुआ, जब श्रिया का चलन हुआ, तो सबसे पहले सोने में हुआ। सोने में, चांदी में, जवाहरात में, मेटल्स में। इसके बाद कर्म का उन्मूलन, कर्म का ट्रांसफॉर्मेशन। जैसे एक मजदूर अगर 8 घंटे किसी जगह काम करता है तो वो 500 रुपये दिहाड़ी लेता है या तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये दिहाड़ी लेता है। लगभग 15,000 रुपये महीना होता है। निर्भर करता है वो कितने दिन काम पर जा रहा है। जिस दिन वो काम नहीं करेगा वो दिहाड़ी नहीं आएगी, है ना। तो ये हुआ कर्म का उन्मूलन, कर्म का रेशो प्रोपोर्शन। और दीपावली सबसे बड़ा पर्व है साल का। आपने देखा होगा इस दिन लेखे जोखे भी बदले जाते हैं, शारदा पूजन भी किया जाता है, नई कलम का पूजन किया जाता है, बही खाते का पूजन किया जाता है और स्थिर लक्ष्मी को प्राप्त करने की कोशिश होती है। और ये जो स्पेशल उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, इससे लक्ष्मी स्थिर हो जाएगी। और हमारा जो विषय है दीपावली 2021, ये लक्ष्मी पोटली करेगी चमत्कार, गरीब भी बन जाएंगे रातों रात धनवान। आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, शास्त्रों में लक्ष्मी प्राप्ति के 7 प्रमुख दिन बताए हैं। 7 कौन कौन से हैं ये मुहूर्त?
जब ये वो सात दिन हैं जब धन की देवी स्वयं पृथ्वी पर होती हैं, धरती पर होती हैं, हर एक व्यक्ति के घर में होती हैं और चली जाती हैं, नॉक करती हैं आपके दर पर, टक टक, लेकिन आप दरवाज़ा ही नहीं खोल पाते। और निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत लोग दरवाज़ा नहीं खोल पाते। लेकिन ये सात वो दिन हैं जब प्रत्यक्ष रूप में लक्ष्मी होती है। कौन से हैं वो सात दिन? पहला मुहूर्त है साल का अक्षय तृतीया, दूसरा मुहूर्त है शरद पूर्णिमा जिसे हम कहते हैं कोजागर, कौन जाग रहा है। तीसरा मुहूर्त साल का है धनतेरस, धन त्रयोदशी। चौथा मुहूर्त है साल का कार्तिक अमावस्या यानी कि दीपावली, हम मनुष्यों की दीपावली। पांचवा मुहूर्त, और इसी दिन क्या होता है? इसी दिन कमला जयंती भी होती है, दीपावली के दिन। कमला दस महाविद्याओं में से एक है। पांचवा मुहूर्त है साल का कार्तिक पूर्णिमा यानी देव दीपावली, देवताओं की दीपावली। छठा मुहूर्त है साल का माघ पूर्णिमा, जिस दिन ललिता जयंती होती है, श्रीप्रदा, श्रिया की जयंती। सातवां मुहूर्त होता है होली का दहन, यानी कि जिस दिन होली जलती है उस दिन लक्ष्मी जयंती होती है। ये ऐसे सात मुहूर्त हैं जिसमें देवी लक्ष्मी अपने वरद हस्तों को खोलकर और खुलकर पूरे हृदय से समस्त संसार पर धन वर्षा करती हैं। परंतु एक बात को ध्यान दिया जाए, लक्ष्मी चंचल है, चपला है, रुकती ही नहीं है, एक जगह पर टिकती ही नहीं है। आज मेरी तो कल तेरी, परसों किसी और की। लक्ष्मी को स्थिर बनाने के लिए शास्त्रों ने अनेक यत्नों, प्रयास और अनुष्ठान बताए गए हैं, लाखों रुपए के, मैं आई मीन it, लाखों रुपए के अनुष्ठान बताए गए हैं। पौराणिक और तंत्र शास्त्रों में धन की देवी को स्थिर रखने के लिए कुछ सरल उपाय भी हैं, कुछ ऐसी चीजें भी हैं जिनसे लक्ष्मी रुक जाती है। कमल नंदलाल के महा उपाय के इस विशेष एपिसोड में आपको बताने जा रहा हूं 27 दुर्लभ सामग्रियों से बनी हुई लक्ष्मी पोटली। और सबसे पहली बार इंटरनेट पे इसे मैंने ही प्रस्तुत किया था 2013 में। आप चाहें तो इंटरनेट कर, कर सकते हैं इस बारे में। ये लक्ष्मी पोटली जो है ये बनाकर धन की देवी लक्ष्मी को आप अपने घर, दुकान, प्रतिष्ठान, इंडस्ट्री में बांध कर रख सकते हैं। ये 27 वो सामग्रियां हैं इस पोटली में जो 27 नक्षत्रों का प्रतिनिधित्व करती हैं, जो देवी महालक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय हैं। भारतीय धर्म ग्रंथों में ऐसा उल्लेख किया गया है कि यदि देवी महालक्ष्मी का पूजन इन सामग्रियों से किया जाए तथा साथ-साथ इनका उपयोग कर शास्त्र सम्मत विधि से कर दिया जाए तो सभी अभिष्ट अभिलाषाएं पूर्ण होती हैं।
शास्त्रों में महालक्ष्मी के आठ स्वरूप बताए गए हैं, अष्टलक्ष्मी, और महालक्ष्मी को समुद्रवासिनी कमला कहा गया है, पद्मा कहा गया है। कहते हैं ना, पद्मलया पद्मप्रिया पद्म निदेक्षणा वंदे पद्ममुखी देवी पद्मालया भप्रिया। महालक्ष्मी का वास कमल वन में, समुद्र वन में, दक्षिण दिशा में, साउथ हेमिस्फीयर में है। शास्त्रों ने समुद्र, नदी और पोखर से मिलने वाली सभी दुर्लभ पदार्थों को लक्ष्मी प्रिय बताया है, उनको सहोदर भाई बताया है लक्ष्मी का। आइए जानते हैं वो 27 सामग्रियां कौन-कौन सी हैं। देखिए, लक्ष्मी पोटली में अष्टलक्ष्मी के लिए 8 दुर्लभ सामग्रियां होती हैं और ये सभी की सभी जल से आती हैं। पहले स्थान पर है पीली कौड़ी, इसे लक्ष्मी कौड़ी या श्री कौड़ी कहते हैं। दूसरे स्थान पर है समुद्री मोती शंख। इस दुर्लभ शंख के ऊपर की जो छोर होती है उस पर मोती की आकृति होती है। तीसरे स्थान पर है गोमती चक्र, ये लक्ष्मी को प्रिय है, ये पत्थर गोमती नदी में मिलता है। चौथे स्थान पर है एकाक्षी लघु नारियल, अर्थात एक आंख वाला छोटा सा नारियल। पांचवें स्थान पर आती है मुक्तामणि, यानी कि जिसे मोती कहा गया है। आठ अलग-अलग तरीके के मोती होते हैं, लेकिन ये समुद्री मोती है, ये नवरत्नों में से एक माना जाता है। छठे स्थान पर है अत्यंत दुर्लभ समुद्री झाग। विशिष्ट तरह की सामग्री है ये जो तंत्र से संबंधित है और इसका षटकर्म में और तंत्र में प्रयोग किया जाता है। सातवें स्थान पर है समुद्री सीप, जिसे हम कॉन्शेल कहते हैं। आठवें स्थान पर है कमल के बीज, अर्थात कमल गट्टे, इसे लक्ष्मी पुत्र कहते हैं। ये आठ जल की चीजें होती हैं प्रमुख। इसके अलावा लक्ष्मी पोटली में आठ औषधियां भी होती हैं जो लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय हैं। नवें स्थान पर है अत्यंत दुर्लभ प्राकृतिक काली हरिद्रा, काली हल्दी जिसे कहते हैं, जिसका तंत्र में प्रयोग किया जाता है। दसवें स्थान पर है दुर्लभ औषधि जटामांसी, जो सिद्धियों को प्राप्त करने वाली बताई गई है। ग्यारहवें स्थान पर है महालक्ष्मी को अति प्रिय बिल्वगिरी, क्योंकि आप लक्ष्मी के जितने भी हवन देखेंगे वो बिल्वगिरी से ही या मावे से या कमलगट्टे से ही होते हैं। और लक्ष्मी का वास होता है बेल का पेड़, तो बिल्वगिरी उसका फल। बारहवें स्थान पर आती है औषधि स्त्री लौंग, एक विशेष तरीके का लौंग होता है। देखिए तीन तरीके के लौंग होते हैं, स्त्री लौंग, पुरुष लौंग और मध्य लौंग। मध्य लौंग हम इस्तेमाल करते हैं चाय में, सब्जी में, लेकिन स्त्री लौंग और पुरुष लौंग, नर लौंग जिसे कहते हैं, बिल्कुल विशिष्ट होता है, रेयरेस्ट अमंग रेयर होता है ये।
और इसे लक्ष्मीकांता भी कहा गया है, ये बहुत ही अत्यंत विरली वस्तु होती है। तेरहवें स्थान पर है सर्वोपरि औषधि यानी पारद। पारा से बड़ी औषधि कोई नहीं मानी गई है। पारद बनता कैसे है? जब लिक्विड पारा, जब लिक्विड पारा सल्फर के साथ, गंधक के साथ मिल जाए तो ये पारद बन जाता है, ठोस बन जाता है। और ये विशिष्ट तरीके की 27 जड़ी बूटियों को मिलाकर के बनाया जाता है, पारद गुटिका। <coughs> देखिए चौदहवें स्थान पर है सर्व औषधि, भगवान लक्ष्मी नारायण को, चंद्रदेव को प्रिय शतावरी। पंद्रहवें स्थान पर है त्रिचिरमी, यानी कि सफेद, काली और लाल चिरमी के तीन बीज। सोलहवें स्थान पर है, और चिरमी को अलग-अलग नामों से अलग-अलग तरीके से जाना जाता है, ठीक है। सोलहवें स्थान पर है लक्ष्मी का स्वरूप सात मुखी रुद्राक्ष। बहुत ज़्यादा विरला नहीं होता, लेकिन रुद्राक्ष की सीरीज में सात मुखी को लक्ष्मी का रुद्राक्ष माना जाता है। अब आती है विशेष यंत्रों का समावेश। लक्ष्मी के दो विशेष यंत्र। सत्रहवें स्थान पर आता है लक्ष्मी यंत्र और अठारहवें स्थान पर है श्री यंत्र। ये दो अलग-अलग यंत्र होते हैं, ध्यान रखिएगा। श्री यंत्र और लक्ष्मी यंत्र एक नहीं होता। श्री यंत्र ललिता को संबोधित करता है, लक्ष्मी यंत्र लक्ष्मी को संबोधित करता है। दोनों का काम है पैसे को खींचना। और लक्ष्मी को दो स्वरूप होते हैं, कमला और लक्ष्मी, श्रिया और लक्ष्मी, राधा और रुक्मणी। उन्नीसवें स्थान पर लक्ष्मी पोटली में देखिए दो विशेष रत्न भी होते हैं लक्ष्मी पोटली में। पहला रत्न उन्नीसवें स्थान पर है हिममणि, हिमालय का विशिष्ट पत्थर है ये हिममणि। बीसवें स्थान पर है लक्ष्मी को अति प्रिय गुलाबी जरकन। देखिए नॉर्मल वाला अमेरिकन डायमंड नहीं, गुलाबी जरकन। इक्कीसवें स्थान पर है शुद्ध देसी कर्पूर। बाईसवें स्थान पर है लक्ष्मी को प्रिय रक्त चंदन, लाल चंदन। कभी लक्ष्मी पूजन करते हैं ना आप, छोटा सा इतना सा आपके पास में लाल चंदन आता है, देखा है आपने? वाइट नहीं आता, लाल आता है, ध्यान रखिएगा इस चीज को। तेईसवें स्थान पर है इंद्र मोहिनी। अब एक आती है विशिष्ट वाली औषधि, इसे कहते हैं इंद्र मोहिनी। क्या होता है ये? इंद्रजौ, एक तरीके की विशिष्ट सामग्री होती है तंत्र की, इंद्रजौ। और लक्ष्मी को क्या कहा गया है? इंद्र मोहिनी। एक महीने तक लक्ष्मी ऐरावत की और उल्लू की सवारी करती हैं कार्तिक के महीने में। और ऐरावत किसने दिया था? इंद्र ने। तभी तो उन्हें कहा गया गजगामिनी, सफेद रंग का हाथी, जिसके लिए हम गन्ने रखते हैं दीपावली में। तो इंद्रजौ विशिष्ट। चौबीसवें स्थान पर है श्री प्रिया गुलाल, नेचुरल गुलाब, गुलाबी रंग का।
पच्चीसवें स्थान पर है शुक्र को प्रिय अबीर, यानी कि अभरक, विशिष्ट सामग्री होती है। लोग साथ में कर देते हैं अबीर गुलाल। अबीर गुलाल अलग अलग होते हैं। अबीर चमकीला पत्थर होता है, जिसकी जो छलनी होती है उसको अरबीर कहते हैं, अभरक। छब्बीसवें स्थान पर है लक्ष्मी को अति प्रिय रात रानी का इत्र, विशिष्ट इत्र होता है रात रानी का इत्र। सत्ताईसवें और आखिरी स्थान पर होता है लक्ष्मी को विशेष प्रिय रेशमी लाल वस्त्र, सूती नहीं, मखमली भी नहीं, रेशमी लाल वस्त्र जिसमें सारी सामग्री बांधकर उसकी पोटली बनाई जाती है। आजकल तो रेडीमेड भी आती है, लेकिन रेशमी। तो इस सत्ताईस सामग्रियों को इकट्ठा कीजिए, आने वाले दिनों के अंदर इसे विशेष धनतेरस के दिन आप बना सकते हैं या कहीं से ले सकते हैं। दीपावली के दिन, देव दीपावली के दिन, अभी तो बहुत सारे मुहूर्त हैं और हर साल इसको बदलिए। इस अत्यंत भाग्यशाली लक्ष्मी पोटली में बहुत ही विशिष्ट सत्ताईस सामग्रियां हैं। इसे शुभ मुहूर्त में घर में स्थापित करना चाहिए। इस लक्ष्मी पोटली के 27 वस्तुएं जो हैं ये भ्रचक्र के 27 नक्षत्रों और नवग्रहों को संबोधित होती हैं। इस पोटली को विशेष मुहूर्त में जैसे धनतेरस, दीपावली, माघ पूर्णिमा, होली या अक्षय तृतीया पर घर, दुकान की तिजोरी या गल्ले में या जहाँ पैसे रखने का स्थान है वहाँ पर रखना चाहिए, उसे स्थापित करना चाहिए लक्ष्मी पूजन के साथ में। इससे अकूट लक्ष्मी का वास होता है और चिरकाल धन की प्राप्ति होती है, दुर्भाग्य दूर होता है और घर में धन, अन्न, स्वर्ण और आभूषणों की वृद्धि होती है। दोस्तों, हम स्पेशल लक्ष्मी एपिसोड्स में, दीपावली 2021 के एपिसोड्स में आपको बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। दो नवंबर तक लगभग ये दीपावली सीरीज़ चलेगी। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें astro tak और अपने मित्र कमल नंदलाल को इजाज़त दीजिए। और ईश्वर से प्रार्थना है कि ये जो दीपावली है ये आप सभी के जीवन में धन की बरसात करवाए, दारिद्रता का नाश हो, दुखों का नाश हो। इसी उम्मीद के साथ आपसे इजाज़त लेता हूँ। नमस्कार, नमः शिवाय।